चात्र संगठन NSUI ने सरकार वो पुलिस पर चात्रों की आवास दवाने और एक ही विचारधारा के संगठन को तरजी देने के आर्रोब लगाए हैं श्यम्रा में मंगलवार को चात्र संगठन NSUI ने पत्रकार वारता कर सरकार पर निशाना साधा NSUI के अध्यक्स चत्र सिंग ठाकुर ने कहा कि धर्मचारा कॉलेज में अखिल भारतिय विद्यार्थी परिशत के कारेकरताओं द्वारा NSUI के कारेकरताओं को परिशान करने का काम किया जा रहा है युनिवासिटी में NSUI के पोस्टर फाड़े जाते हैं लेकिन शिकायद देने के बाब जूद पुलिस कोई कारवाई नहीं करती उन्होंने कहा कि बस तीन महीने का समय ही रह गया है इसके बाद भाज़पा की सरकार को सब्ता से उखार सेंकेंगे सर आज प्रेसवारता का जो मुख्या बिद्दू था हिमाचल प्रदेश के जो रिजन सेंटर खन्यारा में लगातार चातर संगठन दुबारा हमारे चातर संगठन के कार्यकरताओं के साथ छेट-छार की जा रही है उनके साथ मारपीट की कोशिश की जा रही है हमारे चातर संगठन के जो चातराएं हैं वो पुलिस टेशन में जाके उनकी जो है जो शिकायत भी कर रही है इन उदेश्यों के लिए के NSY ने आज प्रेस कॉंफरेंस के मादेम से आप लोगों के मादेम से आवाद को बुलंद रखा और मैं आपको कहना चाहूंगा कि पिछले दिनों NSY वहाँ पे अपने guidance bureau अच्छे तरह से लगा रही थी NSY अच्छे काम कर रही थी help desk में लोगों के help कर रही थी जो दूसरे चाहतर संगठन इस बॉकलाट में उन्होंने हमारे DC office में धरना प्रदशन किया उसके बाद मजबूरन जो है फायार को रिजिस्टर करना पड़ा जबकि पहले हमारे चाहतर संगठन जो नेता है उनके उपर फायार रिजिस्टर की गई वहाँ पे शरयाम गुंडागर्दी का महल बनाया जा रहा है शिक्षा का बगवा करन कि जा रहा है और स्थानिय विधायक द्वारा पुलिस प्रशाशन को पुरी स्पोट है उनके दबाओं में पुलिस प्रशाशन एनस्वाई के चात्र संगठों की चात्रों की आवाद को दबाने में लगे है इन मुद्दों को लेकर हमने आज प्रेस वारता भी की और आने व जो हमारा विधान सबागे राओ है आने वाले 12 या 13 अगस को होना निच्ची तुआ है इसमें थोड़ा सामें अपने राष्टी नित्रित्तों से भी टाइम लेना पड़ेगा पर ये कि 12 या 13 अगस को हम आने वाले समय में विधान सबागे गिराओ करेंगे जिसका मुख्य जो मुख्य बिंदू होगे CSC चुनाओ जिसको लेके BJP की सरकार आई थी कि आने वाले समय में CSC चुनाओ को बाहल करेंगे वो नहीं हुए अगनी भी चार साल में आप देखे कि हम तो शिमला में रहते हैं अगर मैं लोर हीमचल में जाता हूँ चाहे हो हमीरपूर, कांगडा, बिलासपूरे वहां पर जो 4 बजे उठके हमारे जो छातर साथी है यवा साथी है उस दोर लगाते हैं अपनी कसरत करते हैं बैयाम करते हैं और फिजीकली टरैनिंग देते हैं उसके बाद 4 साल बाद उनको रिटायर किया गया है एक दूसरा मुख्या मुद्ध होगा और तिसरा जो सबसे ब क्या उनको मौवदा दिया गया और दूसरा अगर पेपर लीक होने से भी बच जाता है फिर आपके कोर्ट में स्टे लग जाती है आज देखिए हिमाचल परदेश पुलिस में हिमाचल परदेश पुलिस पटवारी प्रिक्षा एचार टीसी चाई जी ओ आईटी या मैंने पहले का किया तो भरतिया नहीं होनी है होनी है तो पेपर लीक होने है उससे बचेंगे तो आपके कोर्ट में है तो इस तरह के इन मुद्धों को लेकर जो मुख्य जोनचील मुद्धे है इन लेकर हमाने वाले समय में जानसभा गेराओ करेगी हिमाचल प्रदेश के जो रिजिनल सेंटर खन्यारा में लगातार चातर संगठन दुबारा हमारे चातर संगठन के कारेकरताओं के साथ सेट चार की जा रही है उनके साथ मारपीट की कोशिश की जा रही है हमारे चातर संगठन के जो चातराएं है वो पुलिस टेशन में जाक पिछले दिनों NSY वहाँ पे अपने guidance bureau अच्छे तरह से लगा रही थी NSY अच्छे काम कर रही थी help desk में लोगों की help कर रही थी जो दूसरे चातर संगठन इस बॉकलाट में उन्होंने हमारे banner poster फाड़े वहाँ पे और इसके जवाबी कारवाई में जब हमने बोला कि क्यों फ F.I.R. को रिजिस्टर करना पड़ा जबकि पहले हमारे चातर संगठन जो नेता है उनके उपर F.I.R. रिजिस्टर की गई वहाँ पे शरयाम गुंडागर्दी का महल बनाया जा रहा है शिक्षा का बगवा करन किया जा रहा है और स्थानिय भी रायक द्वारा पुलिस प् मुद्धों को नहीं निप्टाया गया सरकार इस मुद्धे को जोलन शील या सव्वेदन शील बनाने में रही तो आने वाले समय में इसका पूर्फ जोर विरोध भी करेगी और बड़े लेवल पर धरना परदाशन भी करेगी आने वाले 12 या 13 अगस को होना निच्चित हु कि भी हम आने वाले समय में सियसे चुनाओ को भाल करेगी वो नहीं हुए अगनी बीर चार साल में आप देखे कि हम तो शिमला में रहते हैं अगर मैं लोर हिमाचल में जाता हूं चाहे हो हमीरपूर कांगड़ा बिलासपूर है वहाँ पर जो चार बजे उठके हमारा जो छ हमाचल परदेश में तो अगर आप आम चातर से पूछे या तो एक्जाम होगे री एक्जाम होगे तो पेपर लीक होगे पेपर लीक से भी बच गए अब आप देखे कि पुलिस में मेरे को बताईए कि जिन चातरों ने पहले पेपर क्वालिफाई किया अगर उनका नहीं दिया गया और दूसरा अगर पेपर लीक होने से भी बच जाता है फिर आपके कोर्ट में स्टे लग जाती है आज देखिए हिमाचल परदेश पुलिस में हिमाचल परदेश पुलिस पटवारी प्रिक्षा एचाटी सी चाई जीओ आईटी या मैंने पहले का कि या तो भरत परदेश के विश्वास निया ज्रीलर पुशन ज्रीलर सुल